अगर OTG sport करता है तो क्या इसमें reverse charging की option भी हमें मिलती है या नहीं इसके साथ इस phone के देखेंगे benchmark scores और compare करेंगे और budget phones के साथ Moto G8 Power Lite Helio P35 processor के साथ आता है 4GB RAM है 64GB storage है 6.5 inch की 720p display है और 5000mAh की battery है चलिए सबसे पहले run करते हैं N22 benchmark test N22 benchmark test complete हो चुका है और इस device के overall score है 105070 GPU के है 5950 and CPU के है 45968 अगर हम इस phone के score और devices से compare करते हैं जैसे की realme C3, Samsung M11, Samsung 01 तो इसकी position second number के उपर आती है और सबसे ज़्यादा score है realme C3 के third position पर रहता है Samsung M01 and fourth position के उपर है Samsung M11 तो चलिए अब next test शुरू करते हैं वो है geek benchmark scores इस phone की जो geek benchmark scores है वो single core के लिए 173 and multi core के लिए 844 और geek benchmark scores comparison में यह second position के उपर रहता है अगर हम इसे compare करते है realme C3 के साथ Samsung M11 and Samsung M01 के साथ सबसे top के उपर रहता है realme C3 second के उपर Moto G8 power light third position के उपर रहता है Samsung M11 and fourth position के उपर रहता है Samsung M01 तो चलिए अब हम देखते हैं क्या यह phone OTG sport करता है या नहीं जिहां बिल्कुल यह phone OTG sport करता है आपको इसे enable करने की जुरूट नहीं परती है क्योंकि यह by default ही on आती है क्योंकि यह phone OTG sport करता है तो क्या इस phone में reverse charging की option हमें दे गई है या नहीं चलिए देखते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह phone reverse charging sport करता है दोनों phones के उपर हमें show हो रहा है कि यह phone connected है एक दूसरे से OTG sport होने के कारण आप काफी devices इस phone के साथ connect कर सकते हूं जैसे की keyboard keyboard बिल्कुल properly work करता है आप इसको connect कर सकते हैं टाइपिंग के लिए इसके इलाबा आप USB light connect कर सकते हैं वह भी बिल्कुल work करती है properly और USB light के साथ साथ आप इस phone के साथ mouse भी connect कर सकते हैं अगर आप mouse के साथ इस phone को operate करना चाते हैं तो वह भी option आपको इसमें मिल जाएगी तो इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस लाइक और शेयर कर दीजिए अगर आपका कोभी स्वाल है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं hope to see you in my next video कर दो